मैं दोनों की बात करता हूँ हमारे बीजेपी के मित्र बोल रहा है इस टीमर पहली बार चला है सर बड़े च्हमा और बिनेक साथ बोलता हूँ कहीं आगे आप यह न बोल दीजिए गा कि गंगा धड़ती पे आई है तो भागीरत में नहीं मोदीजी ने उतारा है मैं प्रियंका गांदी के लिए भी मैं बोलना चाहूंगा और पार्त मेरे पास में मेरे पास में जरनलिजम के एक असौर्ट राइफल है जिसका नाम है एके ठीक है अचा अबुग जाईए एके के बास में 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 एके राजधर में एके वार होना बहुत वरूरी है एके मिश्रा राजनिदिक विशलेशक भी हमारे साथ मौझूद है तो आप जंता के पास हम लोगों को जाना चाहिए जब आप उनके दुख दर्द सुनेंगे समझेंगे तब हमें पता चलेगा असली राजधर्म क्या है यह पॉलिटीशियन लोग राजधर्म को अपने तरीके से निभाते हैं बताते हैं जन्ता में प्रोजेक्ट करते हैं सोला लोग सभा चुनाओं में जो आखिर के पांचे लोग सभा चुनाओं में बहुत करीब से आपने उन्हें देखा है समझा है जाना है हाँ सब रुख जाए रुख जाए पानी पी लीजे थोड़ी देर एक मुझे बताईएगा जो अलग अलग पुलिटिकल यात्राएं होती है ना इनका बड़ा प्रभाव होता है अब पुलिटिकल यात्राएं कैसी जो चंदरशेकर की 1983 की पुलिटिकल या पुरवांचल में प्रियंका गांधी की यात्रा डाल पाएगी और वो भी तब जब नाओं के जरीय कर रही है क्योंकि पॉलिटिक्स इस ऑल अबाट सिंबॉलिजम रशित देखे आपका क्वेश्चन और आपका एक्स्प्रिनेशन बड़ा लॉजिकल है जल्दी से आपको इसका एतिहासिक महत बता दू किसी ने किसी मामले में राम चंदर जी का जो बनवास हुआ था 14 साल उनकी भी एक पॉलिटिकल यात्रा थी क्योंकि एक राजा को हरा करके उन्होंने एक दूसरा राज सिंहासन या राज सकता सकता इस्तापित की थी पास्ट में आप देखिए अमेरिका का एक्जाम्पेल लेजिए तो लिंकन ने भी यह चीज़ें से की थी आपने सही बोला यह जो पुलिटिकल यात्रा होती है वह भारत जैसे देश में ठी कर सके और लेटर और वोटिंग के दिन पर उसको वोट में कमवर्ट कर सके इनका सीधा सा परफ़स यह है देखिए आपने बोला राजधर्म क्या है असली राजधर्म की अगर डिफिनीशन पूछनी है तो आप जनता के पास हम लोगों को जाना चाहिए जब आप उनके सित्र बोल रहा है इस टीमर पहली बार चला है सर बड़े छमा और बिने के साथ बोलता हूं कहीं आगे आप यह न बोल दीजिए गा कि गंगा धर्ती पे आई है तो भागी रत में नहीं मोदी जी ने उतारा है दिस इस वन मैं प्रियंका गंधी के लिए भी मैं बोलना चाह साह हमें जब वक्त मिलता था वक्त नहीं मिलता था तो वक्त निकाल के नाहीं जाते थे और ढोल बाजा करके नहीं जाते ते अम ना आते थे चलनने ये बीजेपी का राजधर्म क्या है आप देख लीजे जो आपने शब्द बोले अभी डॉक्टर महेश शर्मा ने बोले मुझे बड़ा दुख हुआ इतने लरनेड आदमी है और इस तरह के शब्द मैं एक एक्जामपल और देदा चाहे इसमिती रानी हो और हजारों बेटि आप किस पार्टी से बिलॉंग करते हैं आप अपने इतिहास को देखिए और आप यह श्लोक पढ़नाएं आपको तो अधिकार भी नहीं है इस श्लोक के बारे में सोचने और पढ़ने के लिए आप चैनल पर बोल कैसा रहे हैं आप जाके इस पर मनंद करिए रावर बिने क जबती डाली तो उसका पॉलिस्टर अपने पर दिया था जब आपका बड़क्ता बोता आप इसका पॉलिट के लुटे नहीं लेते और यही राजधार में कि दॉक्तर मेह श्रमा जो इसमें पढ़े लिए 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 जिनका नर्शिंगों इतना बढ़ा चल दा है कुछना चाहता हूं कोई लाई हो आप इसे क्या होगा आप मुझे रता हूं आप इनकी टिकर्ट इनकी सीट परना दिखता होगे यही वर्ड मैं चैलेंज के साथ बोलता हूं यही रा आप शरक पे जाबर के किसी लाजधार में कुमार अशोग जवाब देजिए कि आपका कुमार अशोग जी पहले आप जबाद दीजिए मैं इस शर्मा के किना आप कारवाई कुछ करेंगी क्या बीजीपी अशोग जी आता हूं आपके बास तकों में गड़े से यादाया गाजवाद से नौईडा का सपर में रोज तैय करती हूं अगले दिन प्रधामंपी नरेंड रुमूदी का दौरा था लेकिन रातो रात सड़क बना दी गई थी राश्चे इस पर भी सवाल होना चाहिए र प्रियंका गांधी के साथ लगाता सावित्री भाई फुले थी क्या सिंबॉलिजम में कुछ और भी आपको नजर आया है क्या डेशनेटली देखिए बात यहां राजधर्म की चल रही है इनों ने जो यह बोला उसी इसी से कॉंसेट से रिलेटेड है चाचा शियुपाल य अज बीजेपी ने ।िकट नहीं दिया या नहीं मिल रहा है तो अब उनको कॉंग्रेस के साथ अपना राजधर्म और निभा रही है मैं राशित बोलना यह चाहता हूं राजधर्म क्या होता है यह प्रजा से जाके पूछिए प्रजा बताए कि राजधर्म क्या है कितनी अधिक्कत है कितना development हुआ इन नेताओं से राजधर्म यह अपने हिसाब से define करते हैं और दूसरी चीज़ सावित्री भाई फुले का जो आपने बोला सावित्री भाई फुले मैं से कई बार मैं face to face debate में बैठा हूं देखिए she is also very much opportunistic सबसे बड़ा राजधर्म नेताओं का इन पर्टीों का यही है कैसे वी करके उनका अस्थित तो बचा रहे हैं बचा रहे हैं मतलब सीट मिल जाए उनको टिकर्ट मिल जाए वो मंत्री मिनिस्टर बन जाएर यह राजधर्म को राजधर्म क्योन पार्टी की जीत के लिए निभा रहे हैं, इन लोगों ने क्या जंता की भलाई के लिए बात किया अपने चुनावी एजंडा में, मैं फिर बोलता हूं, कॉंग्रेस हो चाहे जो हो, जो कभी गंगा नहाने नहीं गया, जो राम को इन सब चीजों को निगेटिव बोलते थे उनके वारे में, मैं इतियास दोहराना नहीं चाहता हूं, चुनाव के ठीक बले आज आज आपको गंगा यातरक, अरे आप पहले कभी जा करके नहाए होते आजमन किये होते, गंगा जल से लेके कुछ संकल्प किया होता, मैं सब लोगों के लिए ये बोलूँगा, तब तो हम मानते कि यहां बाई आपके अंदर स्रद्धा है, यह चुनावी स्रद्धा है साहब, मैं आपको क्लियर कर बता दूँ, जाहे बिए संकल्प की बात है, इसलिए जन्ता के दरबार में जाना है, तो तो दियम बस तुगोविंदम तुभ्यमेवास समर पए कि धारना पर जुकाँ करेगा, जो चुनोतियां पांचल साशन कर लेने के बाद, आज बीजेपी के लिए, मोदी जी के लिए राजधर्म ये है, कि पिछली परफॉर्मे जो चोटे-चोटे दल है, उनका राजधर्म आज की डेट में ये है, कि संसद में जैसे पहले राजाओं के यहां सीटे लगती थी, संसद में कहीं उनको सीटे मिल जाए, सब लोग अपना राजधर्म कर रहे हैं, लेकिन जनता से तो जरा पूछ लो साहब कि असकी राजध भी मेरे साथ में है, आप सभी का पे बहुत-बहुत स्वागत है, सवाल तीखे होंगे, सवाल सीधे होंगे, और सबसे बड़ी बात यह है, पहले ही हम ये कह दे रहा है, चुकि राजधर्म का सवाल है, जनता से जुड़ा हुआ सवाल है, सवाल को डिरेल मत कीजेगा, चिलाहट नहीं, कोई शोर नहीं, सिर्फ सियासत नहीं, सियासत से अलग जा करके, सतह परा करके, आम आदमी की नब्स टटोलने वाली बात होगी, सिर्फ और सिर्फ आपके चैनल पर, राजधर्में, अब पहला सवाल, कॉंग्रिस के नेताब, चंद्रमोहन शर्मा जी से मे करती हैं, लेकिन उन चंद लोगों को जिने अतराज है कि प्रियंका गांधी क्यों गंगा की बेटी बन नहीं है, उन्हें आपका जवाब क्या होगा, उन चंद लोगों को आपका जवाब क्या होगा, जिनका कहना ये है कि धर्म को अब आप लोग भी इनकैश करना जान भी बीब गया है, सीख भी गया है, आगे बढ़ भी गया देखे, राशिट भाई, घाह discussion अब देना है, उसके नहीं कहनी देख लिया, उसके शाद साथ उनकी मानसकता का पता चला गया, जो अपने आपको देश की महला की शुरक्षा के साथ जोडते हैं और देश की महला की शुरक्षा जोडने वाले उस बातों का भी आज उन्होंने परमांड दिया उस केंद्रे मंत्री ने जो अपने आपको संस्कृतिक केंद्रे मंत्री कहे जाते हैं उसके बाद रही बात आज देश की जनता को ये भी देखना को है कि एक ये कहके आयता है कि मैं गंगा का लाल हूँ, मैं गंगा का पूत हूँ, ये बन के आया और क्या हुआ, पांच सालों में वो क्या बन गया है, चोकीदार, और चोकीदार बनने के बाद भी एक जब पूछा देश ने आप से पूछा हिंदू के उस रिटर ने पूछा जो आप से जवाब मांग रहा था आप ने जवाब ना देते हुए उस चोकीदार के शब्द को भी परिवाशित बदलकर मैं प्रियंका गांधी का सवाल पूछूँगा तो आप चोकीदार पे चले जाएंगे मैं प्रियंका का सवाल पूछूँगा तो आप दहिंदू के संपादक पे चले जाएंगे मैं प्रियंका गांधी का सवाल पूछूँगा तो आप बदजुबानी पर चले जाएंगे मैं देर इसके अंदर सब धर्मों के लोग रहते हैं उसको कोई धर्म याद करने की जोटनी है इस धर्म की परविटती इस देश के अंदर बीजेपी सरकार के दोरा फैलाई गई अगर आज प्रिंका गांधी पूजा करने तो उस पर किस बात का कोश्चन है प्रिंका गांधी प्रियागरज गया तो वहां भी जाएंगी जो अक्षे ग्रह रहा हुआ है तो इसमें कौन सी बड़ी बात है वो भारत की अंदर उस माता की बेटी है जिस माता का गंगा के त्टक के ओपर गई है तो इसके ओपर कितना हल्ला मचाने की जीरूरत है तो बीजेपी वाले बत लोगों के बीच पहुँच रही है तो मर्यादा भूल क्यों जा रही है बीजेपी एक आरोप लगाने का या फिर निशाना साथने का एक तरीका होता है भाशा की मर्यादा रखनी चाहिए थी जो प्रियांका गांधी को कहा गया क्या वो ठीक है आपके लिहाद से का ही उत्तर दूंगा और ये प्रश्ण का प्रश्ण भी उत्तर है मैं आपको बता रहा हूं शंकर के उपर बैठा हुआ बिच्छू है ये भी कहा गया जब मर्यादा भाशा की मर्यादा दोनों को ही रखनी होती है कुमार अशुक जी कुंदा चेहरा चमकाना है चोकलिटी च चेहरा दिखाना है और अब पप्पू के साथ पपी भी आ गई है क्या इतना इस्तर गिर गया है आप लोगों का मैं नहीं किसी का मैंने कहा ना भाशा का संयम और भाशा की मर्यादा सभी को रखनी चाहिए सभी रखते हैं और आज की सिती यह है कि राजनी छोटी हो गई है इरश्या बड़ी हो गई है जब राजनी छोटी हो जाती है इरश्या बड़ी हो जाती है तो वहाँ पर एक आवेश पैदा होता है असंतुलन होता है और वो आवेश असंतुलन किसी भी क्रिया की प्रतिक्रिया होती है और यह उसी का प्रतिविंब है निश्चित तोर पर को अच्छा नहीं कहा जाएगा किसी पर तरह से मद्याम क्रिया कोश्र्मां आप कहें जैराएगे वहznir सोल आएम जहां पर आवेश आता है क्रिया और प्रतिक्रिया होती तो सब कुछ मान लिया लेकिन जानते हैं महेश शर्मा जी एक ऐसी पार्टी को बिलॉंग करते हैं जो चाल चरित्रो चेहरा इन तीनों का दंब भरा करती है एक ऐसे ऐसी पार्टी को बिलॉंग करते हैं जहां पर भाशा की मर्यादा भी होती है राजनीती का शिष्टाचार भी होता है वेवारिक तौर से शालिंता भ बहुत सम्मान करता हूँ आपका, आपने मेरे ही प्रश्ण से मुसको बांदिया, मैंने आपको यह नहीं कहा, मैंने यह कहा कि चाल चेहरा चरित्र एवं चिंतन, हमारी पार्टी का मूल मंत्र है, ऐसे में महेश शर्माजी निश्चितों पर एक विद्वान भी है, और वो समा विपक्षी दलों में है, जो विपक्ष का आचरन भी है, तो आप प्पी बोलेंगे, चौकिदार वसे पप्पी, कुमाराशोग जी, आप यह शालीन है, मैं तो आपको वेक्तिगा, जानता हूं कुमाराशोग जी, कुमाराशोग जी, पप्पी को तो अंडॉर्स मत कीजे ना, पप्पी को तो अंडॉर्स मत कीजे ना? पर फिर ऊसको आप अरिवाशिद कर रहे है विदवान के साथ तो यहाँ पर चालचरीतों चहरा आपका दिखता है आपकी ब्रूशा मतर संसटार करे भास पाकई दोगले है जो आप कहरे है बार्श फृपिन टार की चैंघ रचना ने राज़्धर्म का सवाल संग विचारक कितरा बढ़ा दिया है और मेरे खाल से डॉक्टर वंदना पांडे को इसका जवाब देना ही देना चाहिए डॉक्टर वंदना पांडे आप लोग गाईज करते हैं भाती जन्ता पार्टी को ही नहीं बलकि सभी को आप लोग की गाइडेंस यह होती है कि शिष्टाचार किस तरीके से होना चाहिए, अनुशासन कैसा होना चाहिए, भाषा की सीमा क्या होनी चाहिए, भाषा की लक्ष्मा रेखा क्या होनी चाहिए, भाषा की मर्यादा क्या होनी चाहिए, सीधे ही यह बताईए क क्या ऐसे बयानों की निंदा आप करती हैं निश्चित रूप से बात बोला भारती संस्कृति किसी भी महिला के लिए किसी भी तरह के अब शब्द या इस तरह से जिससे उसके सम्मान को च्छती पोच्छती हो उसकी अनुमती नहीं देती संग तो बिलकुल ही इस तरह की ब्य इस पर गौर किया जा कि किसी भी महिला के लिए अब शब्द नहीं कही जाने चाहिए सिर्फ इस लिए कि किसी बड़े महान व्यक्तितों के लिए किसी बड़े बहुत बड़ी शक्सियत के लिए बात कर दी गई तो यह ऐसी परिपार्टी राजनीती इतनी दूशित हो चु प्रियंका वाडरा या प्रियंका गांधी वाडरा जी इस भारत के बेटी है और इस नाते किसी को भी कोई अब शब्द नहीं बोला जाना चाहिए लेकिन सभी महिला इस भारत की बेटी हैं सिर्फ प्रियंका गांधी पर ही तहलका मच जाए दर्द उठ जाए इस मिती इरा कि यह जो दुशीत वाता वरन हुआ है उसमें सब लोगों ने अपने राज धर्म को भूलने का जरूर प्रयास किया है आप किसी एक के उपर ही आख्षे पर रहे जाए कि दो सब्सक्राइब एक सांसद को सुरूपनखा के साथ उसकी हसी को सुपना के साथ संबोधित कर दें कारेश के सब्सक्राइब लाजभन के साथ नहीं होगी नहीं होगी नहीं होगी नहीं होगी माँ क्या एक गरीब का प्रधान मंत्री बनना इतना बड़ा गुना हो गया कि आज हम एक अगर परंपरा को तोड़ा है उन्होंने एक हजूर का बेटा हजूर बने ये परंपरा रही इस देश की पहली बार एक मजदूर का बेटा हजूर बना है तो वो किसी को हजम नहीं हो रहा है मनो सिंह काका मनो सिंह काका प्रियंका गांधी को लेकर के समाजवादी पार्टी का राजधर्म क्या क्या क्याता है देखे देखे समाजवादी पार्टी हमेशा से इस पक्ष का पक्षिधर रही है कि राजनीत में भारती लोकसाही में और हमारा संबैधानिक हक है संबीदान के प्रियंबल में किताभी को यहां आशकी शमांता है सभी को राजनीत में आने कर रहे ही और समाजवादी पार्टी तो इस विचारधारा कि पॉज्यंत्र रमन्त्र टत्र देउता अब है पिजे पिते बाद रहें महराज नुलाम से ग्यादों लड़कों से गलती हो जाती है उनोने अगर महिलाओं की सुरक्षा को लेकर अगर महिलाओं के लिए गरिमा को लेकर इतनी बात आप कर रहें इतने बयान आप दे रहे हैं तो याद कीजिए ना सपा सरकार में महिलाएं कितनी सुरक्षित थी आप रात की जो ग्राफ तो लगाता है उपर की तरफ जा रहा है महिलाओं से पुछे ना माया बती सुरक्षित रही थी कि जिस महिला को फूलन देवी जैसे महिला को जिस सामंतियों ने रौदा था उसको भी देश में भेज करके सबसे सम्मान देने का काम वही पुछे मुलाहिम सिंग ने यादो जी ने किया अब आप शब्दूस्टी जिए ने वाद बार बार गयाओं करती सम्मान दिया और हमारे पार्टी वार्टी पर शाहर्वक्स की सहूलियत है यह धाई दशक की दुश्मन ही भुला दिये आप लोगों ने तो आज आप मारी को पूझने की बाद भी कर दें में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि राज़ीत में कोई किशी का दोस्तों नहीं होता है राग्मी थमेसा विचादारा के आदार पर चलती है और हमारी जो विचादारा है वही कमों बेश्माजवादी पार्टी की है पुलिटिक्स is all about selfishness स्वाथ होता है तो लगातार जूते बरसा रहा है उससे यहीं दिख रहा है और राटी की तरफ से जावेद एमद भी हमारे साथ जुड़े हुए है जावेद एमद जी तरीके से कॉंग्रस ने फ्रंट पूट पर ला दिया है प्रियांका गांधी को पोस्टर गल बना दिया है आपको लगता ह कॉंग्रस कुछ कमाल कर पाएग उत्तर प्रदेश में मैं accumulate कमाल तो जन्ता करती है कोई नेता नहीं करता है प्रियंका जी का संबाइधानी का धिकार है लोकतांतिरिक विवस्था है वो राजनीत में आई उनका हम लोगों ने स्वागत भी किया लेकिन कमाल का उन करेगा धमाल का उन करेगा ये तो जनता जनारदन तै करती है हम और आप बैटकर यहां नहीं तै करते हैं निश्चित रूप से जनता फै अर्विंद यादर जी कहेंगे कि हां कमाल कर पाएगी कॉंग्रस क्यूंकि PSPL और कॉंग्रस तो हाथ मिलाने वाले हैं नहीं यह देखिए यह अर्विंद यादर का अपना मामला है PSPL का मामला है जी आपको लगता है प्रियंका गांधी उत्तरप्रदेश में कुछ कमाल कर पाएगी नहीं देखिए कहना नहीं चाहिए यह सत्य है कि प्रियंका गांधी का जो बैक्ग्राउंड राय जो पिछे लिए चुनाओं 2014 में भी उन्होंने भूम का निभाई थी तो कहीं न कहीं कुछ इफेक्ट पड़ता है बट इतना नहीं इफेक्ट पड़ता कि उनकी अहम भूमिका हो जाए आज कॉंग्रेस सबसे बड़ी भूल कर रही है सभी सेखुलर दर्लों को इनको एक साथ लेकर के चलना चाहिए जो इनका घमड इस समय कॉंग्रेस की देखी जा रही है और, गोनीर ऑ्विंद रूह भी कि enfants फेल सब प्सक्राइब एन जीनियर अर्विंद यादों बड़ा दर्द नजब अरहा हुए और बात मुझे Alrighty झूद इसे कोई बात ही नहीं हॊई कॉंग्रस इस सेक्यूलर अरे कैसा राजधर्म है आपका इतनी जल्दी जबान बदल गई प्रियंका भी कुछ ना कॉंग्रस आंकारी हो गई आपके लिए दिल जले अंकारी हो गई कि जो इनको एलाइंस करना चाहिए दिल जलता है तो जलने दे और इन्हों ने किया नहीं आ कि मार शूक बगल जी जबाओने लिए आपके लिए उस मजधार में कांग्रेश की नए अटकी हुई है उस मजधार में अटकी देख रहा जी चोटीसी चेषटा प्रियंका जी ने की ने की है और अ हमें तो खुशी है कि सुद्रन सवच्छ तट गहरी गंगा निर्मल पानी बहता प्रवाह और हमारे द्वारा मोधी जी द्वारा चलाए गया एक स्टीमर शुबह चले जाते हैं वहाँ पीश में मत बोलिये बीश में बोलिये बापरे बाप गंगा में क्या मोधी जी से पबल मेरे पास में मेरे पास में जरनालिजम की एक आसवार्ट राइफल है जिसका नाम है कि अच आप मुझे ऐसा लगता है कुमार शोक जिल्दी से अपनी बात पूरी कर लें राजधर्म वाली जल्दी से अपनी बात पूरी करें तो इसमें जो एक निर्मल गंगा प्रवाह आज तक कभी भी जल प्रवाह को जल मार्ग नहीं बनाये गया पहली बार जल मार्ग का भी कार्य हुआ है इस प्रदेश में चाहे वो रेल का यात्रा रही हो सुगम किया ह्भाई आतरा रही हो हमने सुगम किया जेवर जैसे छेत्र में हमने ह्वाय अट्रा बनाया प्रयाघ में ह्वाई अट्रा बनाया काशी में हवाई बनाया कुमर अशो जी तो यह नि Здुन डॉ remedy निया में आकर थे जो पहली साम ले वो भी जी की वजय से ले से हम लिए 16 लोग सभा चुनाओं में जो आखिर के 5-6 लोग सभा चुनाओं में बहुत परीब से आपने उन्हें देखा है समझा है जाना है और हाँ सब रुख जाए रुख जाए पानी पी लीजे थोड़ी देर एक मुझे बताइगा जो अलग अलग पुलीटिकल यात्रा होती है नहimme बड़ा प्रभाव होता है अब पुलीटिकल यात्रा हैं कैसी interesting जो चंदर शेकर की 1983 की political आतरा थी पढ़ियातरा थी उसका ऐक अलग प्रभाव था आढवानी की रध्यातरा का एक प्रभाव था 2011 में अखलेश की आतरा का एक प्रभाव था इसी तरह से इंदिरा गांधी की वेर्ची वाली आतरा का भी एक प्रभाव Thunder क्या उसी तरह की कोई उसी तरह का कोई प्रभाव पूरुवांचल में प्रियंका गांधी की यात्रा डाल पाएगी और वह भी तब जब नाओं के जरीए कर रही है क्योंकि पॉलिटिक्स इस ऑल अबाट सिंबॉलिजम प्राशित देखिए आपका क्वेश्चन और आपका एक्स्प्रिनेशन बड़ा लॉजिकल है जल्दी से आपको इसका एतिहासिक महत बता दू किसी ने किसी मामले में राम चंद्र जी का जो बनवास हुआ था 14 साल उनकी भी एक पॉलिटिकल यात्रा थी क्योंकि एक राजा क से ठीक चुनाओं के पहले चाहे वो जल्यात्रा हो चाहे सडक मार्ग हो चाहे चार्टर प्रेंसे वाईउ मार्ग से हो यह बहुत ही ज्यादा सिंबोलिक होती है इसमें पार्टियां करती यह है कि जनता को एक मैसेज देना चाहती है चाकि ताकि वह एक अफेक्शन समझेंगे तब हमें पता चलेगा असली राजधर्म क्या है यह पॉलिटीशियन लोग राजधर्म को अपने तरीके से निभाते हैं बताते हैं जनता में प्रोजेक्ट करते हैं मैं दोनों की बात करता हूँ हमारे बीजेपी के मित्र बोल रहा है चाहे स्टीमर पहली बार बड़े चमा और बिने के साथ बोलता हूं कहीं आगे आप यह न बोल दीजिए गा कि गंगा धर्ती पे आई है तो भागी रत में नहीं मोदी जी ने उतारा है दिस इस वन मैं प्रियंका गांधी के लिए भी मैं बोलना चाहूंगा और बड़े बिने और चमा के साथ सर चा याम बड़े नहीं जाते थे और ढोल बाजा करके नहीं जाते थे अम ना आते थे चर्टेट प्लें से चलने वाले लोग चुनाओं के ठीप पाले बोत यात्रा कर रही है तो यह गंगा के से श्रद्धा नहीं है यह आधूनिक पॉलिटिक्स में आधूनिक राजणी ती मे कॉंग्रेस का राजधर्म है और जो बीजेपी वाले बोल रहे हैं उनके हिसाब से बीजेपी का राजधर्म क्या है आप देख लीजे जो आपने शब्द बोले अभी डॉक्टर महेश शर्मा ने बोले मुझे बड़ा दुख हुआ इतने लरनेड आदमी है और इस तरह के शरम नहीं आई यह पढ़ते हुए यत्रनारियस तो पूझे अंते रमंते तत्र देवता आप किस पार्टी से बिलॉंग करते हैं आप अपने इतिहास को देखे और आप यह श्लोक पढ़ आया है आपको तो अधिकार भी नहीं है इस श्लोक के बारे में सोचने और पढ़न के लिए आप चैनल पे बोल कैसर है आप जाके इस पर मनंद करिए रहा बड़े बिनें के दाथ रहे हो राशिर्ट यही राज़्धर्म है यहीरास धर्म है कि घस हाउस का उनकर मैं और आज यहीं आदर मार्या सब्सक्राइब आख और यहीं राज़्धर्म है आपका और अ जो इसमें पढ़ें कि दोक्तर है जिनका नर्शीगूम इतना वड़ा चलता है मैं दिया ती से पूछना चाहता हूं कोई लिए आई है आप इसे क्या क्या होगा आप इसे क्या होगा आप इनकी दिगर इसीट नत परोगे यही वर्ड मैं चैलेंज के साथ पोगता हूं जोगी में गंगा जल को छूने वाले नहीं एज जंगा यात्रा कर रहा है कि पहले आप कारवाई कुछ करेंगी क्या विजेपी इस जी नहीं वर्ड मारे शोग बोल जे करो अधि अधि नता पार्टी भारतियों जंता पार्टी के तरफ से अभी अत्कृत बयान भी आएगा हमने आपसे पहले भी कहा कि हमारे हाँ चाल, चहरा, चरी, तिरिवम, चिंतन डॉक्टर महिश शर्मा जी के इस बात के लिए हमने आपसे कहा कि इस चुटर पर यह बात गलत थी विनोध नारेंट जा लेकिन एक चीज़ हम कहना चाहेंगे कि अगर फूलन देवी जी के लिए अभी यहां बैठे हुए प्रवक्ता रौंदरा शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं कि सामन्त वादियों ने रौंदा आप सोचिए इनकी क्या सीमा है शब्दों की जहां शब्दों की मर्यादा समात हो जाती है जहां पर राजनेतिक चालाकर शुरू होती है जहां पर सवालों को डख किया जाता है वहां से हम लापस सवाल पर लेकर जाते हैं एक काम कर लेता है जो जो मेरा सवाल है जो रश्टना का सवाल है प्रियंका जी जो सवाल किया जाओ उसी का जवाब दें यह मेरी गुजारिश है आप सभी से महानुभाओं से समाने जनों से कुमार शुक जी आप बोलें और उसके बाद फिर मानों सिंग काका आप बोलेंगे चंदरमोहन शर्मा के पास भी जाना है मुझे कुमार शुक जी जल्दी से बोली आप एक सवाल मुझे सवाल मैंने ये कहा कि निश्चित तौर पर मैं इससे सहमत हूँ कि ये एक सियासी यात्रा है लेकिन अच्छी सी बात है कि उन्होंने यात्रा करने का प्रारम किया तो उनको विकास भी दिखेगा उनको गंदा की गहराई भी जल्मार्ग भी प्रारम भुआ है जो प्रयाक से काशी तक ले जा रहा है और जीवन में कुछ सहना भी सीखना चाहिए तो सारी बात बोले नहीं पैशने नहीं से पैने से पहलें कुमार शुख जो एका के बिली चली हज को मैं इतना ही कहना चाहूं का बात तो ठीक है चंद इनी नेता होना बहुत जरूरी होता है और अगर आज की तारीख में ये कहा जा रहा है कि गांधी क्लैन में अगर कोई बहुत बड़ी नेता या गांधी फैमिली की सुपुत्री अगर सीधे एक्टिव पॉलिटिक्स में आ गई है तो सीधे कॉंग्रेस महासाची बन गई ह क्या उन्होंने पूरी पूरे हंदुस्तान को जाना है पूरा हंदुस्तान कश्मीर से करना है कुमारी तक है अठक से ले करके कटक तक है और आप तब तक जनाधार के नेता नहीं होते हैं जबकि जनता की आवाज न समझ सके जनता की नफस को न टटोल सके उनकी जरूरत क्या यह ना जान सकें उनके मन मस्तिश्क में क्या चला है यह ना जान सकें तो यह सवाल तो सर किया ही जाएगा ना कि सीधे पराशूट पुलिटीशन बन करके आ गई है तो कैसे उन पर भरोसा जताय जाए देखिए राशिद भाई आपकी बातों जनाधार नेता जनाधार नेता तब ही तो है जिसको मेरे बीज़ेपी के नेता बोल रहे है महेशरमा जी को विद्वान क्योंनी विद्वान की उपाब्धी देने के बाद भी उनकी जबान उनका मदमस्तिक बदल गया क्योंकि जनाधार नेता था है वो उनने आके आज कोई पदयात्रा की है बड़ी पद नरे खार करता बनाते करना अब बिल्कुल वह करता कि हैसे से उन्होंने का साबर्मति ऐसे चान तरह हूं के युपी अचल कराGG आसना थाय इसका प्राइध द सब्सक्राइ को उर्वांशल करना वाला उन्दुर में किरा घृति हॉन्फ यर zig observe sureि उनी मैक शुआ का छे वरा जोसर नो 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 ना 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 से ज़से जांसे आते जिपो आ रहीएं उसको फोकस करेगा जिस काम के लिए जोतीरा सिंदे जी आगे आ रहेंगे तो उसको भी करेगा तो इसके उपर राशित भाई कोई बोड़ा कोश्चन नहीं होता अगर कॉंग्रेस पार्टी ने ये चीज़ डिसाइड करी तो प्रयाग राज के अंदर जा के अगर हमने करा तो प्रयाग राज मे जी अब आप इस्षीज को आप कैसे देख रही हैं भारती राज नीती में और विष्रुकी राजनीती में ऐसा मानती हूं कि इस फोलिटिकल आठ है यह सब राजनेति कला बाजियां है और यह सब चुनाव के समय इन कला बाजियों का बहुत उत्युक्ति कर रही है सब मैं क प्लीज मैंने किसी का नाम ने लिया मैंने जनरल संदर्ग में बात कई है कि भारती राजनीती में और विश्यो की राजनीती में बरी बात पर आप गौर फर्माइए वह अपने पार्टी की महासची हो है यही प्रियंका गांधी जी है जिनों यह कहा था कि मोधी जो है पिछले चुनाव में 2014 के कि यह बाहर के लोग क्यों चले आते हैं उत्तर प्रदेश में और अखिलेस और राहूल उत्तर प्रदेश के बैटे हैं तो उत्तर प्रदेश की वह भी बैटी नहीं जन्म उन्होंने अचानक उत्मन्न हो जाता है जमीनी नेता क्या दो दिन में उत्मन हो जाता है और जबाइब का राजनिती और प्रचार करने आता है भारती है मतलब कॉंग्रेस में आज तक कोई और महिला महा सचीव पत्पर शोवित क्यों नहीं हुई और कोई महिला जो है कॉंग्रेस के अंदर से अधक्षा का पाथ क्यों नहीं सुश्रपित कर पाई क्योंकि एक हम इंसानों की फित्रत होती है ना डोट बावना फिल्ट और मुझे अधि ने ने जिए ने अधर विसेंदू परशित लिए पिधा दीजी आप इन्धिरा उसके बादी निए क्यों निए ने निए निए वे आपन्दाग्धार भावनापनों की राजनीती है ये वे उप्सारी अप्रादे का गणिव निए य प्रियंका गंधी के नाम के साथ में यह तो ठीक है कि आप बहुत लोग यह कह रहा है कि भाती जनता पार्टी उसे शाइड डर है इसलिए भाषा की मर्यादा जो है उसका पालन नहीं किया जा रहा है प्रियंका गंधी को ले करके लेकिन क्या समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी में भी प्रियंका गंधी को ले करके कोई डर है क्या और यही वो डर है जिसकी वज़ा से आज कॉंग्रेस पर बॉखलाए हुए अलेश भी नजर आए और साथ ही मायवती भी नजर आई मायवती ने ट्वीट भी कर दिया अखलेश आदव ने भी कह दिया मायवती और अखलेश ने मिल करक लगबगिया कह दिया कि हमें कांग्रेस के किसी एहसान की जरूरत नहीं है अगर मैंनपूरी में आप नहीं उतारते हैं हमें एहसान नहीं चाहिए अगर आप कन्नोज में नहीं उतारते हैं तो हमें कोई एहसान नहीं चाहिए इस तरीके का डर आखिर कार क्यों नज़र आ रहा समाजवादी पार्टी और ब्यस्पी का और आर ल्डी का जो गठ बंधन है यह बहुत इंटेक है और कली परसों एक इंटर्विव में हमारे राश्टी अद्यक जी ने कहा कि यह आम जन का गठ बंधन है और पुरो में RLD के जैन जी ने कहा कि दिलों का गठ बंधन है तो जब दिलों का गठ बंधन होता है तो दिमाग के गठ बंधन से ज़्यादा श्वभाविक होता है और उसमें जो उत्सा उमंग होता है वो बहुत ज़्यादा होता है अगर आप आंकडों पे साब जाएं तो जो बिगत हमारा और BSP का ही अगर आप 8 परसेंटेज देखेंगे तो 21 और 22 पॉइंट सम्थिंग है उससे ही हम कई गुना BJP से लगबग 5 पिसदी जादा हैं इस समय तो हमारे पास RLD भी है और आम जन गाओं गरीब किशान नौजवा है हमारे राष्टिय अद्यव जी ने कहा कि यह देश नया प्रदान मंत्री चाहता और मैं आपको इसमें अस्वस्त करना चाहूंगा कि इस नया प्रदान मंत्री में अगर सबसे बड़ी भूम का कोई निवाएगा इस पूरे देश में तो खिलेश जी होंगे आपके राष्टिय अद्यव जी ने कहा कि देश नया प्रदान मंत्री चाहता है लेकिन आपके मागद दर्शक मुलाइन सिंग यादाओ जी ने कहा कि देश को फिर से नरेंद्र मोदी ही चाहिए खैर मैं जावेज जी के पास जाना बेहत जरूरी है जावेज जी मुलाइन तो प्रियंका से डर्ल लगता है जावेज जी जी रासिट साब ऐसा ऐसा कहीं कुछ नहीं है और ये ये सच्चाही है कि ये हमारा गटबंधन दिलों का गटबंधन है दिलों का गटबंधन इस माइने में है कि जो जंता की मूल-भूत समस्या है जो जंता के सवाल है हमने उन सवालों को लेकर ये गड़बंधन किया है कि जंता का जिस तरीके से उत्पिलन किया गया है जिस तरीके से उसकी अंदेखी की गई है उस अंदेखी के चलते ये सारे दिल एक साथ मिले हैं इसलिए मिले हैं कि जो हाम आदमी है इस देश का उसकी समस्याओं का निराकर पूरे पाँच साल छल किया गया है मोधी जी के नेक्तोत्में जो छल छर्म की राजनीत की गई है जो जूट बोला गया है उसका परदाफास करना था और जनता को वो सचाई बतानी थी कि देखिये आपके साथ क्या किया गया है मैं जोला उठाऊंगा चला जाऊंगा लाठी me good निकल नहें निकल नहें ये लोग है मोधी जी के जो ले में और भासा की मर्यादा सब्दों की दो सालिंता की बात कर रहे है भारती जलता पार्टी ने तो कभी लुकाले तो सफसर्कार का भी और भी याघ्य करती पार्टी की सरकार इस उत्तर प्रदेस मैं नहीं कुमार असोक जी, बैटे हुए, जिस समय उत्तर प्रदेस में भारती जन्था पालटी की सरकार बनी, मुख मंत्री जी ने का प्रदेश में एक एक सलक गड़्ा मुक्त होगी किसी भी सलक पर गड़्े नहीं होगे आज जो सलकें गड़्ा मुक्त की गई उसका बजट कितना था और कहा गया वो बजट सलकें आज भी उसी तरीके से हैं सलकों में गड़्े हैं तो आपके की सरकार में हुए होगा तो जलदी से और दितले हैं मेंसरा प्रोंब करनेशा जंपत्स यो कर्ट कर भी प्र लिव ख हुबर हुब ठीक हो एक बेहडा को सुनें편े सक ए घ्र्च ठीके कुमार फोल कर लेंगे एफ जब कोई उत्रप्रदेश की सीवा में घुसता था अधेरा और सड़क वहीन मार्ग यह दिखा देता था कि हम अध्र प्रवेस कर गए है आज चारो तरप्रकाश है बिजली सब को मिल रही है और पूरी सड़के बनी राय बरेली से आते हैं बिना ब्रेक के मैं कह सकता हू आजब को फृट होंगे देखा से कंवान पृट है वह तो ठीक हैं अद्रभं के सफर हो पर तो अगली दिन परधा मंच står क का दोरा बात टी गई दी ती रापो एस सवाल होना चाहिए रात तो रात सड़क बना दी गई ती एक है मेरे खाल से कुछ चीजें और बीश मेलाने की जबरत हैं मैं तस्वीरों में चीज देख पा रहा हूं प्रियंका गांधी के साथ लगाता सावित्री भाई फुले थी क्या सिंबॉलिजम में कुछ और भी आपको नजर आया है क्या डेशनेटली देखिए बात यहां राजधर है सावित्री भाई फुले इतने दिनों तक बीजेपी के सीट पे रही एमेले रही यही राजधर्म है कि आज बीजेपी ने टिकट नहीं दिया या नहीं मिल रहा है तो अब उनको कॉंग्रेस के साथ अपना राजधर्म और निभा रही है मैं राशित बोलना यह चाहता राजधर्म क्या होता है यह प्रजा से जाके पूछिए प्रजा बताएगी राजधर्म क्या है कितनी दिक्कत है कितना डेवलम्मेंट हुआ इन नेताओं से राजधर्म यह अपने हिसाब से डिफाइन करते हैं और दूसरी चीज़ सावित्री भाई फुले का जो आपने व राजधर्म है इन लोगों का जो इनका राजधर्म केवल राजा के इर्दगिर्द फैला हुआ है इनका राजधर्म वो राजधर्म नहीं है जो की जनता पवलिक सेंट्रिक होता था हमारे पुराने टाइम में यानि प्रजा पालक जो राजा बोला जाता था आप सारे नेत जो राम को इन सब चीजों को निगेटिव बोलते थे उनके वारे में, मैं इतियास दोहराना नहीं चाहता हूं, चुनाव के ठीक वले आज आज आपको गल्डायातरक, अरे आप पहले कभी जा करके नहाय होते, आचमन किये होते, गंगा जल से लेके कुछ संकल्प किया होता, मैं सब लोगों के लिए यह बोलूँगा, तब तो हम मानते कि यहां बाई आपके अंदर शद्धा है, यह चुनावी शद्धा है, साहब, मैं आपको क्लियर कट बतादू, आप जिस संकल्प की आप बात कर रहा हैं, उस संकल्प में विकल्प नहीं हुआ करते, लेकिन तलाशने वाली राजनीती होती है, तभी इस तरीके के चेहरे सामने आते हैं, प्रियांका गांधी ने कहा है कि देश संकट में नजर आ रहा है, इसलिए मुझे घर से निकलना पड़ा, आरवेंद यादव जी, क्या आपको भी लगता है कि देश संकट में है, बिलकुल चाहिए कि जब आदर्णिय स्री सिवपाल सिग्यादो जी पी डवलूडी मिनिस्टर थे, तो पूरे उत्तर परदेश की सरकों को गड़ा मुक्त करके दे दिया, आज की यह इस्तिति है कि गड़ों में ही सड़क है, दूसरी ची, सप्पा के परवक्ता कह रहे थे, जिकि य दिलों का गठ बंदन है, दिल मिला है तो गठ बंदन है, यह कौन सा दिल है कि उसमें आदर्णिय स्री शिवपाल सिग्यादो जी का दिल नहीं मिल पाया, यह कौन सा गठ बंदन है, इसलिए का आप तो दिल जले है, अर्विन भाई, आप तो दिल जले है, मैं भी नहीं कि दिल नहीं मिल पाया है कि इस एलाइंस में भी जाए आपने चैनलों में चला जगा जगा और रही बात हम चाहते थे कि भारत के पार्टी हटे आदनिया मोदी जी अभी जब ब्रेक हुआ था एक बात हो रही थी एक चीज की तो तारीफ करने होगी मेरी बात सुनिये का आप कि पॉलिटिक्स में अगर लोगसाबा चुनाओ का वक्त हो और उस वक्त बड़ा अग्रेशन सा आ जाता है बहुत बार जबान भी खुब चला करती है बहुत बार तत्थियों के साथ भी जब ब्रेक हुआ था तब कि प्रियंका गांदी अपने विर कर देती है क्योंकि मेरा खुद का भी माना यह है कि साइलेंस दब बेस्ट रिप्लाइब बहुत अच्छी बात है साइलेंस दबेस्ट रिप्लाइब समस्या है अभी आपने प्रश्न किया था बहुत अच्छा अपने उत्तर दिया था कि जो भ्रमन करेगा गांदी जी में साउथ अफरीका से जब आए और वह देश में जब उत्रे उस समय पर उतरते हुए वह दे साकिया उन्हों ने देखा कि इस देश में सबसे ज़दा गरीब है और यहां पर लोगों के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं और जब उपर मेंसे उप किसी के पास 10 नीटर वो वो कोई बात नहीं वो भी एक उत्तर है उसके उपर एक प्रक्राइब रखेगा है तो पुझे पीजिए प्राइब करवा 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 तू राशी दराज धर्म है एक लाइंगी डिफिनिशन राज़ा सो मैंने आपको इस पसका कि उनका संवाद नहीं है जब सतर साल तक क को नहीं बोला जो कि जहां पीडिपी आएगी वाथ सस्था को भी आज बहुंशनिए का आएगी वाथ सेपा ने कुछलेगा हैं जाएंगी स्टेटिकी को इस सरकार रोगी को बनाई जाएगी आप सता का लालच करेगे एक आप आपको लेको पुछली कि ये जब आपने ति में सब्सक्राइब हुए मैं सब्सक्राइब ऐक सब्सक्राइब में सभी के लिए अंतिम 20 सेकंड देने जा रहा हूं एक मिनट सार सभी को अंतिम 20 से जावे जी 20 सेकंड आपके शुरू होते हैं आप कि अब है मैं मिस्रा जी की बात पर अपना कमेंट देना चाहिता हो कि मिस्रा जी ने एक तरब जो है एक डल को बड़ा घेरने का प्रेयास किया लेकिन एक चीज जान लीजिए राजनीत में जब धार्मित प्रतीकों का उपयोग होता है तो राजनीत कलाही हो जाती है और तुमिक राज़र्म आप लोगों का यही है. वार्वबाच्टी जो है जन हिताशी हो जाती है. लेकिन इस देश के अंदर, इस देश के अंदर अगर हम धर्म का उपयोग करे तो अच्छा, और मनोज जिए अगर धर्म का उपयोग करे तो गलब. मिस्रा जी यह नहीं चलेगा होगे जिए पर अपर आजने सब्सक्राइब जबाब है कि जो ड़ाओ जी ना कर पाया वह एक काम कर देंगे कमिशन दे दो गे तो हिंदुस्तान को निलाम कर देंगे और दूसरी सेर इन पे है कि जुटों ने जुटों से कहा सच बोलो घर के अंदर जूटों की एक मंडी है और बीजेपी ने दर्वाजे पे लिख डाला है सच बोलू तो ये पूरी तरह से जूट हैं इनको मैंने कहा कि एंजीटी की रिपोर्ट पढ़ लिजी है गंगा मैया पहले से ज्यादा मैली हो गई हैं इनका चौकिदार कैसे है कि जो न कुमारशोग जी बिल्कुल होना चाहिये एक मर्मनो सिंग्हा कांगा मैला सुरक्षा कहा पर हो रहे हरोजगार स्वाचिगंगा कहा है 7000 sırला कहा है काला धन को है सब का साथ सब का विकास कहा है वाकई में देश आप से ये पूछना चाहे का जहां पर आप चौकिदार लगाएंगे अपने नाम के ठीक पहले चौकिदार से सवाल होगा यकीनन होगा कहा है अच्छे दिन कहा है अच्छे दिन यह देखिए रश्णा बंसल भी पूछ नहीं ठीक है कुमार शोग जी राशिद जी यह सवाल आप पूछ रहे हैं लेकिन विपक्ष विपक्ष शिर्फ मोधी को गाली दे रहा है अज विपक्ष में अटल जी ने इंडरा गांधी को आईरन लेडी कहा इंडरा बहुत बातियों पंद की जिए लेकिन क्या विपक्ष ने क्या विपक्ष ने आज अगर अटल जी ने इंडरा गांधी को आईरन लेडी कहा लेकिन क्या विपक्ष ने कहीं पर तारीफ करने की बात रखी वो तो अपड़ा विपक्ष धर में निभाब आ रहा है चौदी चरण सिंग को जिसने प्रधान मत्री नहीं बनने दिया जिस समाजवादी पार्टी ने चूरा भोपा आज वो उसकी गोज में जाके वैड़ गए क्या यह सियासत है पहली बार ये देश प्रधार मंत्री चुनने के लिए लड़ रहा है चली ठीक है अर्विन रहे बाद चौकिदार की अच्छे दिन की पंदरा लाग की किसानों की नौजवानों की दलितों की पिछडों की वंचितों की सब जगा भारतिये जनता पार्टी नकाम है पांच साल में एक ही विकास हुआ की गोड से की विचार धारा वाले लोग आज गाधिवा प्राइमिस्टर चाहिए चोगिदार नीची है वंदना बाद चुनाओ के समय में यह चुनाओ धर्म निभाया जा रहा है यह राज धर्म नहीं निभाया जा रहा है किसी के भी द्वारा एक दिनों में चुनाओ के समय में अकस्मात आ करके जनता से प्रेम दिखा करके किसी का निरणे नहीं बदला जा सकता है इसलिए जनता के दरबार में जाना है को तो दियम बस तुगोविंदम तुम भेमेवा समर पए कि धारना पर जुकार करेंगा वही राज़्धर्म है जो चुनोतियां पांचल साशन कर लेने के बाद आज बीजेपी के लिए मोदी जी के ल जाले और उससे ज्यादा कर ले जो छोटे-छोटे दले उनका राज़धर्म आज की डेट में यह है कि संसद में जैसे पहले राजाओं के हां सीटे लगती थी संसद में कहीं उनको सीटे मिल जाए सब लोग अपना राज़धर्म कर रहे हैं लेकिन जनता से तो जरा पूछ अचलो सहाब की असली राज़धर्म क्या है और क्या करना है इंक्लूडिंग आल पार्टी